नमस्कार आईए फूटिंग वाले टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं कम्बाइंट फूटिंग में एक किसम की और फूटिंग भी होती है जिसे हम लोग केंटी लिवर या स्ट्रैप फूटिंग कहते हैं ये दो आईसोलेटिड फूटिंग को जोड़ कर बनाई जाती है जिसमें स्ट्रैप या केंटी लिवर हिस्सा एक धरन या बीम होती है जैसा कि इस चितर में दिखाये गया है जहां दो सेपरेट कॉलम ए और बी के लिए दो आईसोलेटिड फूटिंग पनाई गई हैं इस परकार की मुख्यत है दो आईसोलेटिड फूटिंग में से एक फूटिंग प्रॉपर्टि लाइन के आसपास होने के कारण वह समान रूप से दोनों और बन नहीं पाती है इसलिए लोडिंग में एक तरह की इसेंट्रिसिटी रह जाती है और ऐसे में जैसा कि चितर में दिखाया गया है फूटिंग ए जो पूरी तरह के से दंगसर नहीं बन पाई है क्योंकि उसका आधा इस्सा ही बन पाई है या आदे से कम इस्सा ही बन पाया है वे एक समान या uniform रूप से नहीं बन पाई जिसके करण से उसमें loading में eccentricity आ जाती है और उसमें एक bending moment उत्पन होता है अब इसको स्थिरता परदान करने के लिए isolated footing B को एक से एक strap या beam द्वारा जोड दिया जाता है ताकि A में उत्पन, बंकर्ण या bending moment जो eccentricity के कारण उत्पन हुआ है वह है B में थोड़ा हस्तांत्रित हो जाए तथा दोनों मिलकर के stable या संतोले तवस्था में आ जाए परिवाशा के अनुसार strap footing का इस्तमाल eccentricly loaded column को किसी interior कॉलम के साथ में जोड़ने के लिए strap लगागर बनाया जाता है ताकि इस intensity का परभाव interior column footing को अस्तांत्रित हो सके और जिसकी वजह से मिर्दा पर लगने वाला दाव एक समान रूप से नीचे की और दोनों footing पर लगे ऐसी वस्था में strap footing का ही समाल होता है rectangle या trapezoidal footing का नहीं क्योंकि इस अवस्था में कई बार दूरियां जदा अधिक होती है और पर दोनों आधारों को जोड़ने वाला strap beam बहुत ही रिजिड होता है और दोनों आधारों को जोड़ने वाला और यह केवल उसका कार्य होता है कि दोनों आधारों के बीच में उत्पन इसेंटिसिटी के कारण बंकन को अस्तांत्रित करें वह अन्य कोई लोड नहीं लेता है केवल बंकन या नम नगून ही लेता है कि स्टैप फुटिंग बहुत ही रिजिड होता है बहुत ही द्रड होता है जिसकी शर्त यह है कि मोमेंट ओफ इनर्शिय ऑफ स्टैप फुटिंग बटे में मोमेंट ओफ इनर्शिय ऑफ आधार या फुटिंग का अनुपात दुगना होता है यानि स्टैप का मोमेंट ओफ इनर्शिय आधार के मोमेंट ओफ इनर्शिय के दुगने से भी अधिक होत कि वह गुमें नहीं या उनमें किसी परकार का टॉट्शन या टिल्टिंग उत्पन ना हो दूसरी शर्त यह होती है कि दोनों जिन आधारों को जिन मिर्दाओं पर प्रेशर हस्तानतित करना होता है वहाँ पे एक समान लोड लगे वो स्ट्रैप की सायता से होता है और डिफरेंचियल सेट्लमेंट होने की संभावना को यह चीज कंट्रोल करती है अर्थात यदि बैठा होगा तो दोनों जिन आधारों का समान होगा ना कि अलग अलग तीसरी शर्थ है स्ट्रैप जमीन के संपर्ग में नहीं आता है वह किसी भी परकार का सॉयल के साथ में कनेक्शन नहीं होने कारण उसमें कोई सॉयल के वज़े से रेक्शन उत्पन नहीं होता है अभिकलपन में स्ट्रैप का वेट डिजाइनिंग में नहीं उप्योग में ले आजाता है, strap केवल दो आधारों को column सहीत जोडने के काम में आता है तथा बंकन को रोपता है इस अवस्था में footing केवल one way bending में ही design किया जाता है और strap beam को उपर तथा नीचे दोनों ही जगे पे reinforcement प्रदान किया जाता है अगली परकार की foundation है, raft foundation, इसे mat foundation भी कहा जाता है combined footing की भाती raft foundation भी एक से अधिक column के लिए बनाई जाती है लेकिन इसमें दो ना होकर के दो से कहीं अधिक columns होते हैं और वह इसलिए पदान की जाती है कि कुंकि columns नजदीक होते हैं ऐसे में isolated footing का परभाव छेतर overlap होने की संभावना रहती है और अलग-अलग बनाने में वह अधिक खर्चिली होईगी तो ऐसे में राफ foundation बना ले जाता है या फिर राफ foundation तब बना जाता है कि नीचे की जो मिर्दा है वह पूरे छेतर में एक समान नहीं है इसलिए isolated footing जब बना ही जाएगी तो सनेचनाग में आधारों का differential settlement होने के संभावना रहती है ऐसे में राफ foundation जब बनाया जाएगा तो settlement एक समान सभी कॉलम के लिए एक जैसा रहेगा और differential settlement से बचा जाएगा राफ foundation की परिभाषा के अनुसार ये एक तरह का concrete slab है जो कई कितारबद कॉलम का भार मिर्दा पर हसांतित करता है यह मुख्यत है industrial buildings में इस्तमाल में लिया जाता है जहां कितारों में कॉलम्स लगेवे होते हैं या जहां पे चिमनी या टावर स्ट्रक्चर्स इत्यादी हूं वहां पे राफ foundation का बहु प्योग दिखा गया है जैसा कि बताया गया राफ foundation उस प्रकार की मिर्दाओं में इस्तमाल किया जाता है जहां पर अधार के नीचे वली मिर्दा की बीरिंग केपस्टी कम होती है ऐसे वस्था में सरेचना का भार अधिक एरिया में हस्तांतित करने के लिए राफ का उप्योग किया जाता है चुंकि isolated footing या spread footing बनाएंगे तो अस्तांतरन का एरिया थोड़ा कम रह जाता है ऐसे में राफ footing में अलग-अलग कॉलंग कि एरिया बढ़ जाती है और चुंकि एरिया बढ़ जाता है तो मिर्दा पर लगने वाला pressure भी बड़े एरिया में स्तांतर होने करण उसकी intensity कम हो जाती है राफ foundation का एक और फायदा है कि यदि ये ground water या भूम जल तल के नीचे भी बनता है तो भी ये एक water barrier के भाती कारे करता है और जल के परभाव या नुकसान को रोगने में समर्थ होता है ये एक raft foundation का layout है जहां पर देख सकते हैं कि ये concrete slab के भाती विवाद करती है जिसके उपर केई column अपना बाहर लगाते हैं ये भी देखा गया है कि राफ foundation में जहां column आता है वहां slab की thickness बढ़ा दी जाती है तक कि load अधिक वहन कर सके और अन्य छेतरों में slab की thickness कम रखी जाती है ये इस तरह का उपयोग मित्वी सिद्ध हुआ है कई बार इस तरीके से भी column के नीचे thickness बढ़ा दी जाती है ये भी मित्वी सिद्ध हुआ है विभिन तरह की राफ फांडेशन भी पाई गई है देख लीजे जैसे वैफल्स लैब हराफट फांडेशन के लाब में ये फाइदा है कि ये एक water barrier के साथ साथ अधिक column के लिए बनाई जाने के कारण कम खर्चिली सिद्ध हुई है और अलग-अलग छेतर में घनत्व होने कारण मिर्दा का सामर्थे चुंकि अलग-अलग होता है ऐसे में differential settlement को रोकने में भी ये उपयोगी सिद्ध हुई है लेकिन इसका सबसे बड़ा हानी यही है कि इसे बनाने में समय बहुत अधिक लगता है तथा साधनों के आवशकता पड़ती है स्किल्ड लेबर भी चाहिए जो इसे थोड़ा खर्चिला बना देते हैं दन्यवाद इसी के साथ यह टॉपिक समाप्द किया जाता है